बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी मित्र जनों का आज का राशी फल पे मैं सिधान सेगल वैदिकन केपी एस्ट्रोजर ये राशी फल में चंद्र राशी यानि मून साइन के तहट बताता हूं तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले पंचांग की 21 जून 2022 भॉमवार यानि मंगलवार का दिन है आज कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी रात 20-30 तक रहेगी उसके बाद कृष्ण पक्ष की नौमी तिथी शुरू हो जाएगी आज शाल का सबसे बड़ा दिन है और अंतर राष्ट्रिय योग दिवस भी आज है चंद्रदेव आज उत्रा भाधरपत नचत्र में विचरन कर रहे हैं और चंद्रदेव आज नीन डाशी में विचरन कर रहे हैं शक्षमत उन्निस सो चवालिस विक्रम सम्मत दोहजार उन्नासी चल रहा है अभिजित मूरत ग्यारा नौ से बारा चार तक अमरित काल रात बारा दस से अधिराथ के एक से तालिस तक सरवार्त सिद्धी योग आज है गुलिक काल 11.36-13.18 यमगन काल सुबा 8.13 से दिन के 9 बजबं तक रहुकाल दुबहर 15 बज़े से साम 16.41 तक पंचक और पंचक क्या है आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएगा लिखा प्रशूल उत्तर राहुकालवास पस्चिम की तरफ है चगडिया देख लेते हैं आज का तो लाब चगडिया दिन के 9 बजबं से 11.36 तक अमरित चगडिया 11.36 से 13.18 तक सुब चगडिया 15 बज़े से 16.41 तक सुर्यास्त के बाद लाब चगडिया 19.41 से रात 21 बज़े तक राहुकाल और सुब चगडिया 17.41 तक स्जूरो नाहिं केहला थे किसी प्रति शूब काम आपको इस वक्ते नहीं करना चाहिए जैसे कि ग्रह परवेश करना रुपए पैसे से समंदी महतपून लेंदेन करना कोई भी शुब काम यहां तक की प्रेम निवेदन भी ना करें अगर आपका प्रेम सच्चा है तो राहु काल में किया हुआ प्रेम निवेदन सफलता प्राप्त नहीं कर पाएगा तो आपको बह आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मेश शेलेकर मीन राशी तक के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है तो इस कड़ी में सबसे पहले हमेशा की तरह हम बात करेंगे मेश राशी के जातकों के बारे में तो मेश राशी के जातकों के लिए आज का दिन इच्छा है प्रमोशन का दिन सरकारी नौकरी में है या प्रैवेट जॉब में है तो आज आपका प्रमोशन हो सकता है इंक्रिमेंट हो सकता है यानि आपके सैलरी बढ़ सकते हैं स्वास्थ लाब के योग बन रहे हैं पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है आज बहुत पुराने किसी मित्र से अचानक आज मुलाकात हो सकती है सरकारी कामों में लाब होगा समान प्राप्ति होगी पत्पराप्ति होगी और पिता के साथ अच्छे समंद्र बने रहने का योग बन रहा है शनी देव का मंतर जाप करें ओम शम शम श्विस्ट राय नमख गया रहिए आपके इस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए चाह शवह सफलता लिए समानित होने का योग बन रहा है आज आपका शनी की महातर शावके अंतर दरशा चल रही है तो आज का दिन आपके लिए कौफी मतफूर्ण होने के साफ़ he까지 सबने रहे हैं इसको एक दिन का रात जोग के तोर पे भी आप ले सके वाहत बहुत अच्छी प्राप्ति होगी आपको पिता के साथ अच्छे समंद्र बने रहेंगे सरकारी कामों में लाप के योग बन रहें शनी देव का मंत्र के आप करें ओंश्यमिशन इस्चराय नम गया रहें आपके किस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए 6 मित्वन राशी के मित्रों के लिए आज का दिन भागेशाली दिन है भागे की सहाथा आपको मिलेगी लेकिन पुरानी समस्याय और कामों में थोड़ी बाधा का योग भी बन रहें उच्छी शिक्षा में सफलता का योग बन रहे हैं पुराने सत्रु आपको परिशान कर सकते हैं कर्म स्थ प्रिशेश करके शनी की महादशा या अंतरदशा चल रही है तो शनी देव का मंत्र के आप करें ओम शंक्षन श्चराय नमक 11 या किस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए दो करकराशी के विद्रों के लिए आज का दिन व्यवशाय में अगरगती दामपत्य जीवन मे रियूनियन के योग यानि तनाव चला रहा था तो आज मेल मिलाब हो जाएगा नए योगा योग होंगे नई पार्ट्मर सिख्ष होने का योग बन रहा है विवशाय शेश के धनलाब के योग बन रहे हैं लेकिन दामपत्य जीवन में थोड़ा तनाव आपको जेलना पर स आठ सिंग राशी के मित्रों के लिए आज का दिन पुरानी समस्याओं का समधान नए योगा योग नई पार्ट्नर सिख्ष विरोधियों के साथ सम्मान जनक्स संधी और स्वास्त संबल दी थोड़ी समस्या सथा सकती है आपको दामपत्य जीवन में तनाव के योग भी ब करने राशी के मित्रों के लिए आज का दिन दामपत्य जीवन में सौटर्म शेपरेशन स्वास्त समंधी समस्याओं प्रेम समंधों में तनाव और सतुरता के योग बंदर पुराना कोई रोग आपको परिशान कर सकता है पार्ट्नर सिख्ष में दरार आ सकती है शनी देव का मंत्र जाब करें ओम शंक्षन स्षिराय नमप 11 यार्थ किस बार आज का लकी नंबर है आपके लिए दो पांच तुलराशी के मित्रों के लिए आज का दिन धन लाब का दिन है स्वास्त लाब का दिन है लौटरी से धन की प्राप्ति आज आपको हो सकते हैं अचानक धन piercingदेव का मंत्र जाहत करें आज का लकी नंबर laugh के लिए दो चैट वरुषिक राशी के आज का दिन परिवार में तनाव, बाधा, प्रेम, समंधों में ब्रेकप, निश्फल, यात्रा, भाई बहनों के साथ परिवार में, दमेस्टिक लाइफ में किसी प्रकार का टकराओ हो सकता है प्रोपर्टी से समंधी मामलों में तनाव जहलना पड़ सकता है अग्रिकल्चर से रिलेटेट कामों से अगर आप जुड़े हुए हैं तो आपके लिए थोड़ा समस्या वाला दिन हो सकता है शनी देव का मंतर जाप करें ओम शन्शन शनिस्चिराय नमक 11 याव के किस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए 2-5 कि धनुराशी के दिद्रों के लिए आज का दिन मांसिक तनाव वासस्तान में परिवर्तन लेकिन प्रॉपर्टी के कामों से धनलाब नए काम की सुरुवात और नए कामों से आपको धनलाब का योग बन रहा है पुड़ोस्टियों के साथ मन मुटाव करने से बचे तर्क वितर्क से बचे रहे एक चुप सौ को हराए इस नीती के चले तो नुक्सान आपका कम से कम हो शनी देव का मंतर जाप करें ओम शंक्शन इस्टराइनमर 11 या किस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए 2-3-6 इसी रीलेटिव के यहां आज आप जा सकते नए कामों से आपको लाप औगा कण कारियों से आपको लाप को ही से जुड़े हुए कामों से अगर आप जुड़े हुए हैं उनके लिए लापकारी दाजिर रह शनी देव का मंतर जापकरें ओम शं श्वुशन स्टराइनम मान 11 या 21 बार आज का लखी नमबर है आपके लिए दो चार कुमराशी के मित्रों के लिए आज का दिन काफी साउधानी से लेंदेन करने वाला दिन रुपए पैसे के मामले में ना किसी पर भरोशा करें और नहीं रुपए पैसे का इन्वेश्टमेंट बिना सोचे समझी करें शेर मार्केट से दूर रहने की कोसिस करें नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है खर्ज की अधीता से तनाव जिलना पड़ सकता है उदाशी आपको घेरे रहेगी अकेला पन आपको परिशान करेगा शनी देओ का मंतर जाप करें ओम शंक्शन इस्चराय दमक लिया रही आप इस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए चार छे नीन दाशी के मित्रों के लिए आज का दिन मांसिक तनाव लाब और हानी दोनों बराबर रहेंगे नीन की कमी सता सकती है हलंकी अच्छा खान पान दामपत्य शुक बेडरूम प्लेजर के मामले में अच्छा दिन है आज समान बृद्धी भी होगी आपको शनी देव का मंत्र के आप करें ओम शनी शनी सिराय नमप ग्याराई आपके किस बार आज का लखी नंबर है आपके लिए पांच छे तो ये था आज का रासिपल बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी का चुड़े रहने के लिए खुश रहिए स्वस्थ्थ